Hello guys, welcome back to the channel and welcome back to Elite Wrestling.
तो गाइज आज भी हम AEW के बहुत ही बड़े और बहुत सारे अपडेट्स के बारे में बात करने वाले हैं। और गाइज आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि क्या Daniel Bryan और Samoa Joe AEW कंपनी के अंदर आने वाले हैं या नहीं। Darby Allin को प्रॉबेबली लास्ट वीक के Dynamite special blood and gut show के ऊपर एक पॉसिबल इंजरी हो चुकी है। Chris Jericho को AEW कंपनी के अंदर एक नया रोल मिल चुका है। Former W W superstar Big Cass AEW company के एक एम्प्लॉय के साथ रिलेशनशिप में है। और गाइस फाइनली AEW ने अनाउंस कर दिया है कि AEW दोबारा से ऑन रोड टूरिंग के ऊपर निकलने वाली है। तो गाइस ये सब अपडेट्स जानने के लिए ये वीडियो एकदम आखिर तक देखना। और गाइज अब ज्यादा देर ना लगाते हुए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और सबसे पहले बात करते हैं former W W superstar Big Cass और AEW कंपनी के एक एम्प्लॉय की, जो कि फिलहाल में बिग कैस के साथ एक रिलेशनशिप के अंदर है। तो गाइज अगर आप पिछले पाँच सालों से डब्ल्यू डब्ल्यू देखते हुए आ रहे हैं तो आपको पता होगा कि डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर बिग कैस और एंजो अमोरी की एक काफी बढ़िया टैग टीम रही थी, जिस टैग टीम के अंदर बिग कैस का काफी बढ़िया रन रहा था। लेकिन इस टैग टीम से अलग होने के बाद बिग कैस डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी के अंदर एक काफी बड़े सुपरस्टार बनने के लिए तैयार थे, पर डब्ल्यू डब्ल्यू मैनेजमेंट की बातें ना मानने की वजह से बिग कैस को डब्ल्यू डब्ल्यू ने अपने कंपनी से रिलीज कर दिया था, जिसके बाद बिग कैस थोड़े फार ट्रबल में भी आ गए। लेकिन फिलहाल में बिग कैस अपने करियर के बेस्ट शेप के अंदर है और हाल फिलहाल में बिग कैस ने इम्पैक्ट रेसलिंग कंपनी के अंदर अपना डेब्यू किया है, जहां पर वो डब्ल्यू मॉरिसी नाम के अंदर इम्पैक्ट रेसलिंग कंपनी में रेसल कर रहे हैं। पर हाल ही में AEW कंपनी के एक एम्प्लॉय Lexy Nair ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स के ऊपर एक फोटो शेयर करते हुए अनाउंस कर दिया है कि फिलहाल में वो former W W superstar Big Cass को डेट कर रहे हैं। और अगर आपको नहीं पता कि Lexy Nair कौन है तो गाइज मैं आपको बताना चाहूंगा कि Lexy AEW dark elevation show के ऊपर अपने आउटसाइड the ring show के लिए फेमस है, जहां पर वो काफी सारे रेसलर्स का इंटरव्यू लेती है। और इससे भी बढ़कर Lexy Nair कोई और नहीं बल्कि W W hall of famer Diamond Dallas Page की बेटी है, जो कि फिलहाल में former W W superstar Big Cass को डेट कर रही है। तो अब देखना पड़ेगा कि आगे इनका रिलेशनशिप कहाँ तक चलता है। पर फिलहाल में लेक्सी और बिग कैस ये दोनों ही एक दूसरे को डेट कर रहे हैं और क्या पता इन दोनों की डेटिंग के चलते आगे चलकर बिग कैस भी AEW कंपनी के अंदर आए। लेकिन गाइज आप मुझे कमेंट कर कर बताइए कि बिग कैस और लेक्सी की इस रिलेशनशिप के ऊपर आपका क्या कहना है। लेकिन गाइज अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारी अगली अपडेट की। और गाइज जानते हैं कि लास्ट वीक के AEW Dynamite special blood and guts के बाद फिलहाल में Darby Allin की हालत कैसी है और क्या लास्ट वीक के डायनामाइट शो के ऊपर एक स्पॉट के अंदर Darby Allin इंजर्ड हो चुके हैं या नहीं। तो गाइज अगर आपने हमारे चैनल के ऊपर लास्ट वीक के AEW Dynamite special blood and gut show का रिव्यू वीडियो देखा होगा तो गाइज आपको पता होगा कि लास्ट वीक के AEW Dynamite special blood and gut show के ऊपर Darby Allin एक काफी डेंजरस स्पॉट के अंदर इन्वॉल्व थे, जहां पर Darby Allin ईथन पेज और स्कॉर्पियो स्काई के ऊपर अटैक करने के लिए गए। लेकिन यहां पर Darby Allin के ऊपर टू ऑन वन अटैक हो रहा था, जिसके चलते Darby Allin ईथन पेज और स्कॉर्पियो स्काई को ओवरकम नहीं कर पाए और उन्होंने Darby Allin को कंक्रीट स्टेप से नीचे फेंक दिया, जिसके बाद हमें Darby Allin अपने राइट एल्बो को पकड़ते हुए दिखाई दे रहे थे और यहाँ पर ऐसा लग रहा था कि Darby Allin प्रॉबेबली इंजर्ड हो चुके हैं। पर इस डेंजरस स्पॉट के बाद हाल ही में Darby Allin ने अपने ट्विटर हैंडल के ऊपर एक ट्वीट कर कर बताया है कि गाइस Darby Allin का राइट शोल्डर फक्ड अप हो चुका है, पर अब भी उनके पास एक हफ्ते का टाइम है, जिस टाइम के अंदर Darby Allin अपने आप को टोटली रिकवर करने वाले हैं। और आने वाले डायनामाइट शो के ऊपर Darby Allin अपनी टीएनटी चैंपियनशिप सक्सेसफुली रिटेन करने वाले हैं, जो बातें हाल ही में Darby Allin ने अपने ट्विटर हैंडल के ऊपर शेयर की है, जिससे हम समझ सकते हैं कि प्रॉबेबली Darby Allin को उनके शोल्डर के अंदर कोई प्रॉब्लम है। और ये हो भी सकता है क्योंकि गाइज लास्ट वीक के डायनामाइट शो का Darby Allin का ये स्पॉट एकदम लाइव और बिना किसी सेफ्टी इक्विपमेंट से किया था, तो क्या पता लास्ट वीक के AEW Dynamite special blood and guts के ऊपर Darby Allin सच में इंजर्ड हो चुके हैं। पर अब ये क्लियर नहीं है कि गाइज ये Darby Allin की इंजुरी स्टोरी लाइन की इंजुरी है या फिर रियल लाइफ की इंजुरी। लेकिन आप मुझे कमेंट कर कर बताइए कि गाइज आपका क्या कहना है कि क्या Darby Allin सच में इंजर्ड हो चुके हैं या फिर नहीं, और आपको क्या लगता है कि क्या नेक्स्ट वीक के डायनामाइट शो के ऊपर Darby Allin अपनी टीएनटी चैंपियनशिप सक्सेसफुली डिफेंड कर पाएंगे या नहीं। पर गाइज अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारी अगली अपडेट की और जानते हैं कि Chris Jericho को AEW कंपनी के अंदर कौन सा नया रोल मिल चुका है। तो गाइज आपको तो पता ही होगा कि Chris Jericho AEW कंपनी ने साइन किए हुए सबसे बड़े मेजर स्टार थे और AEW कंपनी की शुरुआत से लेकर अब तक Chris Jericho एक इकलौते सुपरस्टार है जिन्हें पता है कि यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर किसी भी रेसलिंग प्रमोशन के अंदर किस तरीके से काम करते हैं, जिस वजह से काफी सारे रेसलर्स Chris Jericho से अपनी एडवाइस मांगने के लिए आते हैं, जिसके चलते AEW ने Chris Jericho को लॉकर रूम लीडर भी बना दिया था। पर गाइज हाल ही में अपने लेटेस्ट इंटरव्यू के अंदर बात करते हुए Chris Jericho ने रिवील कर दिया है कि Chris Jericho को AEW कंपनी के अंदर एक नया रोल मिल चुका है और संडे नाइट्स के साथ हुए अपने इंटरव्यू के अंदर Chris Jericho ने रिवील किया कि AEW कंपनी स्टार्ट होने के बाद से सभी लोग Chris Jericho के एडवाइस लेते हैं और सभी लोग Chris Jericho से पूछते हैं कि वो AEW कंपनी के अंदर जिस तरीके से अपना वर्क कर रहे हैं वो एकदम ठीक है या नहीं, जिसके ऊपर Chris Jericho हमेशा ही अपना फीडबैक देते हैं और AEW कंपनी के बैक स्टेज में हर एक की मदद करते हैं। पर AEW कंपनी के बैक स्टेज में सिर्फ रेसलर्स ही नहीं बल्कि कभी-कभी ईवीपीज और टोनी खान भी Chris Jericho का फीडबैक मांगते हैं और टोनी खान भी अपनी किसी क्रिएटिव आइडिया के ऊपर Chris Jericho का ओपिनियन लेते हैं, जिससे कि प्रॉबेबली AEW कंपनी के बैक स्टेज में Chris Jericho को एक और नया रोल मिल चुका है, जो कि है senior adviser for EVPs and chairman, जो बात हाल ही में Chris Jericho ने अपने लेटेस्ट इंटरव्यू के अंदर कही है, जिससे कि गाइज हम समझ सकते हैं कि चाहे ये ऑफिशियली हो या फिर अनऑफिशियली, लेकिन Chris Jericho को AEW कंपनी के अंदर एक और नया रोल मिल चुका है, जो कि है सीनियर एडवाइजर, जिससे कि Chris Jericho का AEW कंपनी के बैक स्टेज में काफी सारा वर्कलोड बढ़ चुका होगा और फिलहाल में Chris Jericho भी अपना बेस्ट देने का ट्राई कर रहे होंगे और प्रॉबेबली अपने इस नए रोल से Chris Jericho कहीं हद तक AEW कंपनी के क्रिएटिव में भी अपना इनपुट देने वाले हैं। तो इस सब के ऊपर आपका क्या कहना है ये आप मुझे कमेंट कर कर बताइए। लेकिन गाइस जहां तक बात है मेरी, तो मुझे लगता है कि इस तरीके का रोल Chris Jericho को एकदम सूट करता है, क्योंकि Chris Jericho ने एंटायर वर्ल्ड की रेसलिंग देखी है और जेरिको को पता है कि किसी भी रेसलिंग प्रमोशन के अंदर किस तरीके से काम करते हैं तो मेरे हिसाब से जेरिको के लिए ये पोजीशन काफी अच्छी है। लेकिन गाइज अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारी अगली अपडेट की और जानते हैं कि क्या AEW कंपनी दोबारा से ऑन रोड जाने वाली है या नहीं। तो गाइज आपको तो पता ही होगा कि जब से ये पेंडेमिक शुरू हुआ है तब से काफी सारे स्पोर्ट्स के अंदर फैंस का लॉकडाउन लग चुका है और काफी सारे स्पोर्ट्स बिना फैंस के हो रहे हैं और इस पेंडेमिक की वजह से कई सारे रेसलिंग शोज सिर्फ एक ही अरीना से ब्रॉडकास्ट हो रहे थे, जबकि आज तक ये काफी सारे wrestling shows different different location से ब्रॉडकास्ट होते हैं और ये सब कोविड नाइन्टीन की वजह से था, क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से कोई भी कहीं पर ट्रैवल नहीं कर सकता था। पर फाइनली AEW ने अनाउंस कर दिया है कि गाइज AEW दोबारा से टूर के ऊपर निकलने वाली है और AEW ने एक स्टेटमेंट रिलीज करते हुए लिखा कि AEW सेवन्थ जुलाई को दोबारा से ऑन रोड निकलने वाली है और सेवन जुलाई को होने वाला AEW Dynamite show James L Knight Center Miami Florida में होने वाला है, जिसके बाद का शो टेक्सास ग्रेटर ऑस्टन और इसके बाद का शो डैलस टेक्सास में होने वाला है। और इन सभी शोज के साथ AEW दोबारा से ऑन टूर निकलने वाली है, जो अनाउंसमेंट AEW ने हाल ही में की है, जिससे हम समझ सकते हैं कि गाइस फाइनली AEW ऐसी पहली कंपनी बन चुकी है जो कि इस पेंडेमिक के बाद दोबारा से ऑन रोड निकलने वाली है। और गाइस यहाँ पर AEW ने अपने सभी क्राउड को एक क्लियरली मेंशन कर दिया है कि AEW का डायनामाइट शो जिस किसी शहर में होने वाला है उस शहर में AEW अपने अरीना के अंदर उस शहर के गाइडलाइन के हिसाब से ही क्राउड लाने वाली है, जो बात यहाँ पर AEW ने क्लियर कर दी है, जिसका मतलब कि गाइस जिसके बाद AEW की सभी ट्रैवलिंग कोविड नाइन्टीन गाइडलाइंस के अंडर ही होने वाली है। तो अब देखना पड़ेगा कि AEW किस तरीके से ऑन रोड निकलती है। पर मैं तो यहाँ पर यही होप कर रहा हूँ कि AEW on road निकलने के बाद AEW के अंदर कोविड नाइन्टीन के केसेस ना बढ़े। लेकिन गाइस इस सब के ऊपर आपका क्या कहना है ये आप मुझे कमेंट कर कर बताइए। और आपको क्या लगता है कि AEW के दोबारा से टूरिंग करने से हमें AEW के डायनामाइट शोज देखने के लिए मजा आने वाला है या नहीं? पर गाइज अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारे सबसे मेन अपडेट की और जानते हैं कि क्या Daniel Bryan और Samoa Joe AEW कंपनी के अंदर आने वाले हैं या नहीं। तो गाइज अगर आप फिलहाल में डब्ल्यू डब्ल्यू के अपडेट्स फॉलो कर रहे हैं तो गाइज आपको पता होगा कि फिलहाल में Daniel Bryan और Samoa Joe ये दोनों ही रेसलर्स रेसलिंग इंडस्ट्री के अंदर एक फ्री एजेंट है, क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू ने अपने 2021 के पे कट्स के अंदर Samoa Joe को अपनी कंपनी से रिलीज कर दिया था। पर Daniel Bryan का डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ कॉन्ट्रैक्ट उनका रोमन रेंस के साथ का मैच होने के बाद खत्म हो चुका था, जिसके चलते फिलहाल में ये दोनों ही सुपरस्टार्स एक फ्री एजेंट बन चुके हैं। और फिलहाल में इसे काफी सारे फैंस है जो कि जानना चाहते हैं कि क्या Daniel Bryan और Samoa Joe आगे चलकर AEW कंपनी के अंदर आने वाले हैं या नहीं। और इसी वजह से AEW का ब्लड एंड गट शो खत्म होने के बाद जब Tony Schiavone blood and gut show का पोस्ट शो ले रहे थे तो इस पोस्ट शो के ऊपर काफी सारे फैंस ने टोनी शिवानी से सवाल पूछना शुरू कर दिया कि क्या हमें Daniel Bryan और Samoa Joe AEW कंपनी के अंदर देखने को मिल सकते हैं या नहीं। जिस सवाल का जवाब देते हुए टोनी शिवानी ने कहा कि अगर ये दोनों ही सुपरस्टार्स AEW कंपनी के साथ काम करने के लिए एक्साइटेड है और ये AEW कंपनी के साथ काम करने के लिए रेडी है तो AEW Daniel Bryan और Samoa Joe को अपनी कंपनी के अंदर लाकर उनके साथ वर्क करने के लिए इंटरेस्टेड है।
पर ये सब बातें हायर अथॉरिटीज के ऊपर डिपेंड करती है, ना कि टोनी शिवानी के ऊपर, जो बातें हाल ही में टोनी शिवानी ने अपने पोस्ट शो के अंदर कही है, जिससे कि हम तो समझ सकते हैं कि गाइस टोनी शिवानी चाहते हैं कि Daniel Bryan और Samoa Joe ये दोनों ही रेसलर्स AEW कंपनी के अंदर आए। और ऐसा हो भी सकता है क्योंकि गाइस Daniel Bryan ने कहा था कि Daniel Bryan का डब्ल्यू के साथ कॉन्ट्रैक्ट खत्म होने के बाद Daniel Bryan दोबारा से वर्ल्ड टूर करते हुए काफी सारे रेसलिंग प्रमोशंस को एक्सप्लोर करना चाहते हैं। तो अगर Daniel Bryan चाहते हैं तो Daniel Bryan AEW कंपनी के अंदर आ सकते हैं। लेकिन गाइस जहां तक बात है Samoa Joe की, तो मुझे तो लगता है कि डब्ल्यू से रिलीज होने के बाद अब Samoa Joe को AEW कंपनी ही ज्वाइन करनी चाहिए। पर गाइज मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप ऐसे ही AEW से रिलेटेड सभी अपडेट्स काफी जल्दी और काफी फास्ट पाना चाहते हैं तो गाइज आप हमारे चैनल के एप्लीकेशन में डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि हमारे चैनल के एप्लीकेशन के अंदर आपको AEW के सभी अपडेट्स और हमारे चैनल के ऊपर आने वाला सभी कंटेंट हमारे चैनल के ऊपर वीडियो आने से भी काफी पहले पता चलता है। और हमारे चैनल के एप्लीकेशन के अंदर आप AEW के फुल मैचेस भी चेकआउट कर सकते हैं। तो ये सब सर्विसेज एकदम फ्री में पाने के लिए ऊपर आए हुए कार्ड के ऊपर क्लिक कर कर हमारी ये वीडियो चेकआउट कर कर हमारी एप्लीकेशन डाउनलोड करना मत भूलना। और मैं आपको ये वीडियो चेकआउट करने के लिए इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि गाइज हमारे चैनल के एप्लीकेशन डाउनलोड करने का तरीका थोड़ा सा अलग है, जो क्या है मैंने इस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन कर दिया है। तो ये वीडियो चेकआउट कर कर हमारे चैनल की एप्लीकेशन डाउनलोड करना मत भूलना। पर अब मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, पर तब तक stay healthy, stay happy and keep watching Elite Wrestling.
Hey, did you like that video? Click the screen for more.
And where do you think you're going? Check out our official merchandise page and to support the entire cast. And thanks so much for being the elite. The elite, the, the elite. What, Nick, you're not gonna sing it all with me this time?